आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question में दे रखा है कि x upon A plus y by b plus z by c is equal to one. ठीक है, एक प्लेन का इक्वेशन हमें मालूम है, स्टैंडर्ड प्लेन का, और बोल रहा है इंटरसेक्ट करता है COORDINATE AXIS को ए बी सी पे। ठीक है, अब बोला है कि ट्रायंगल पी क्यू आर जो कि क्या है, पी क्यू आर हमारा है क्या, मिड पॉइंट है ए बी सी से हम, हमने जो यहाँ पे ए बी साइड का मिड पॉइंट हमारा पी है, बी सी का हमारा क्यू है और ए सी का हमारा आर है, ऐसा कुछ दे रखा है इन्होंने। ठीक है, इसके कहने का मतलब ये है। अब बोला कि जो ट्रायंगल बनता है पी क्यू आर जो हमारा मिड पॉइंट से बनता है ए बी सी के, ठीक है, तो बोला कि area of triangle P Q R बताओ क्या होगा। ठीक है, तो देखो सबसे पहले इसको समझो, ये जो हमारा है ये हमारा COORDINATE AXIS को कट कहाँ कहाँ पे करेगा। तो अगर मैं ऐसे COORDINATE AXIS बनाऊँ कुछ इस टाइप का, तो अपन यहाँ पे COORDINATE AXIS बना रहे हैं। मान लो ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जो है हमारा जेड एक्सिस है। ठीक है, तो अब देखो इन्होंने क्या बोल रखा है कि एक प्लेन है, ठीक है, तो x by A plus y by b plus z by c is equal to one, ये स्टैंडर्ड प्लेन है और ये COORDINATE AXIS को कट कहाँ कहाँ पे करेगा अपन को पता है, एक्स कोऑर्डिनेट को ए पॉइंट पे कट करेगा। तो यहाँ पे मान लो मैं कट करवा रहा हूँ, ठीक है, तो ये हमारा मान लो ए पॉइंट है, ओके, और कहाँ कहाँ पे कट कर रहा था, एक्स को ए पे, बी पे और सी पे हमारा वाई और जेड को रिस्पेक्टिवली कट कर रहा था। तो एक्स को कहाँ पे कट करेगा, ए पे, और उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, A comma zero comma zero. ठीक है, अब देखो बी पे कट कर रहा है वाई एक्सिस को, तो बी पॉइंट मान लो ये रहा, ठीक है, और इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा बी पॉइंट का, तो zero comma B comma zero, क्योंकि स्मॉल बी है हमारा, वाई बाई बी है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद देखो जेड, जेड एक्सिस को कहाँ पे कट करेगा, तो जेड एक्सिस को मान लो यहाँ पे कट करेगा, ठीक है, तो जेड एक्सिस का जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो सी हमें दे रखा था, और इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, zero comma zero comma small c, ठीक है, यहाँ पे स्मॉल सी है, जेड बाई सी, ठीक है, तो ये हमारा इन तीनों से मिलके एक यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा था। तो एक ट्रायंगल बनाओ, तो ऐसा कुछ ट्रायंगल है हमारा, ठीक है, ऐसा कुछ इन तीनों को मिला के अपन एक ट्रायंगल बनाते हैं, तो ये हमारा ट्रायंगल बन गया। अब इन्होंने क्या बोल रखा है कि पी क्यू हम, पी क्यू आर हमारा मिड पॉइंट है किसका, पी क्यू पी हमारा सबसे पहले मिड पॉइंट है ए बी का, ठीक है, तो ये पी पॉइंट है, फिर क्यू हमारा बी सी का, तो ये क्यू पॉइंट, और ए सी का हमारा मिड पॉइंट आर है मान लो। तो पी का कोऑर्डिनेट अपन मिड पॉइंट फार्मूले से क्या लिख सकते हैं, ए प्लस जीरो, यहाँ पे क्या हो जाएगा A plus zero by two यानी कि ए बाई टू, फिर क्या हो जाएगा zero plus B by two यानी कि B by two mid point फार्मूले से। देखो मिड पॉइंट फार्मूला होता क्या है, अगर मेरे को पी का कोऑर्डिनेट लिखना होगा और ये अगर x one y one z one है और ये x two y two z two है, तो मैं लिखूंगा x one plus x two by two और y one plus y two by two और z one plus z two by two, ये कोऑर्डिनेट मैं पी का लिखूंगा, उसी से अपन यहाँ पे निकाल रहे हैं, ठीक है। तो देखो जेड कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो प्लस जीरो यानी कि z one plus z two upon two यानी कि जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। तो पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकल गया। सिमिलरली क्यू पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा हमारा, Zero plus zero upon two यानी कि ज़ीरो, फिर बी प्लस ज़ीरो यानी कि बी बाई टू, फिर zero plus C by two यानी कि सी बाई टू, और आर पॉइंट का कोऑर्डिनेट सिमिलरली क्या हो जाएगा? Zero plus A by two यानी कि ए बाई टू, और फिर zero plus zero by two यानी कि ज़ीरो, और C plus zero by two यानी कि सी बाई टू, ठीक है। तो हमने पी क्यू आर का कोऑर्डिनेट निकाल लिया। अब इनसे मिलके एक ट्रायंगल बन रहा होगा ऐसा कुछ, देखो क्यू आर फिर आर पी और फिर पी क्यू को मैं मैच करवाता हूँ यहाँ पे, तो इन तीनों से मिलके एक यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है, तो हमें इसका एरिया फाइंड आउट करना है इस ट्रायंगल का, ठीक है। ये जो हमने ट्रायंगल बनाया तो इसका एरिया हमें फाइंड आउट करना होगा। तो इसका एरिया कैसे निकलेगा, तो अपन जानते हैं यहाँ पे एरिया, तो यहाँ पे एरिया कैसे निकल, अब मेरे को चाहिए area of triangle P Q R, ठीक है। तो area of triangle P Q R हमारा हो क्या जाएगा, पी क्यू आर का कोऑर्डिनेट मालूम है, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है, एरिया हाफ टाइम्स, ठीक है, डिटर्मिनेंट ऑफ, डिटर्मिनेंट ऑफ क्या होता है हमारा, देखो सबसे पहले पी का कोऑर्डिनेट लिखते हैं, पी क्यू और आर का एक्स कोऑर्डिनेट लिखा जाता है फर्स्ट कॉलम में डिटर्मिनेंट में। तो हमारा जो फार्मूला होता है, मैं यहाँ पे बात करूँ, अगर मेरा कोऑर्डिनेट अगर पी क्यू आर का जनरल फार्मूला मैं लिखूँ तो वो हमारा होता है X one X two X three यहाँ पे लिखते हैं, फिर यहाँ पे वाई वन वाई टू और वाई थ्री को, और यहाँ पे जेड वन जेड टू और जेड थ्री को, ठीक है। तो ये हमारा फार्मूला होता है किसी भी ट्रायंगल का एरिया निकालने का अगर मेरे को कोऑर्डिनेट मालूम हो। तो सिमिलरली यहाँ पे सबसे पहले पी पॉइंट का, अगर मैं पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट को एक्स वन वाई वन और जेड वन बोलूँ और क्यू के X two Y two Z two और आर के कोऑर्डिनेट को एक्स थ्री वाई थ्री और जेड थ्री बोलूँ, तो हमारा यहाँ पे डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, ए बाई टू, सबका एक्स कोऑर्डिनेट पहले देखते हैं, ए बाई टू जीरो और ए बाई टू, मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए बाई टू जीरो और ए बाई टू। फिर वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, B by two B by two और जीरो, तो B by two B by two और जीरो। फिर जेड कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, जीरो सी बाई टू और C by two, zero C by two और सी बाई टू, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे एरिया आ जाएगा ट्रायंगल पी क्यू आर का, ठीक है। अब इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करो, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये तो हाफ है ही, ए बाई टू के अबाउट एक्सपेंड करते हूँ डिटर्मिनेंट को, तो ए बाई टू के अबाउट एक्सपेंड करो, ठीक है। तो ए बाई टू के अबाउट एक्सपेंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, या तो अपन क्या कर सकते थे डायरेक्टली, देखो डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने के लिए हमें मालूम है, इससे मैं क्या कर सकता था, देखो सबसे यहाँ पे फर्स्ट रो से हमारा वन बाई टू कॉमन आ सकता था, सेकंड से भी वन बाई टू और थर्ड से भी वन बाई टू, ठीक है। तो तीनों से अगर मैं वन बाई टू कॉमन लेता तो one by one by two का क्यूब हो जाता यानी कि वन बाई एट, और वन बाई एट हमारा वन बाई टू से मल्टीप्लाई होकर जाता वन बाई सिक्सटीन। तो डिटर्मिनेंट मेरा क्या बचता उस समय, यहाँ पे ए बी जीरो फिर जीरो बी सी और फिर यहाँ पे ए जीरो सी, ये बचता हमारा डिटर्मिनेंट, ठीक है। अब इस डिटर्मिनेंट को हमें सॉल्व करना है बेसिकली, तो ये हमारा हो क्या जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा वन बाई सिक्सटीन। अब मैं सॉल्व करता हूँ, ए के बाद एक्सपेंड करो तो ए इंटू क्या हो जाएगा, ए के रो ए के कॉलम को छोड़ा बी सी हो जाएगा, और यहाँ पे ज़ीरो, तो ये बी सी बचा माइनस बी हो जाएगा, बी के बाद एक्सपेंड करो, इसके रो इसके कॉलम को छोड़ो, zero into C zero minus C into A यानी कि ए सी, ठीक है। अब ज़ीरो के बाद एक्सपेंड करूंगा तो ज़ीरो ही होगा, ठीक है, तो ये ज़ीरो हो गया। तो हमारा आ गया, आ क्या गया यहाँ पे वन बाई सिक्सटीन, और ये है ए बी सी और ये minus minus plus A B C लिखा हुआ है, ठीक है। तो यानी कि two times two times A B C upon sixteen, यानी कि इसको क्या बोल सकता हूँ, A B C upon eight, ठीक है। तो हमारा जो ट्रायंगल पी क्यू आर का अगर मैं एरिया बोलूँ तो area of triangle P Q R हमारा आ क्या गया, A B C upon eight square units, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा जो हमसे पूछा गया था। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।